आज इश्वर के क्रपा से हम मुलत में एक प्रकार के शान्ती स्थापित कर सके हैं और दूसरा जैसा एक ओमी मामला था वैसा एक पेचीदा मामला देशी रयासत्व का था जब सर्वबोम सक्ता हिंदुस्तान में से अपना विस्त्रा लपेट के चली और जब उसने अलान किया इधर परेमाउंट से खतम होती है उस समय पर मुलक में क्या होगा और मुलक एक रहेगा या तो उसका टुकड़ा टुकड़ा हो जाएगा उस बारे में बहुत लोगों का अलग-अलग ख्याल था और बहुत लोग चिंता में गिरे थे लेकिन जो राजा महराजा हो थे उसमें से बहुतों ने काफी स्वदेश अबिमान बताया और बारत की सरकार को साथ दिया उसके लिए मैं आज इन लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं और मैं कहना चाहता हूं कि उनकी मदद से आज मुलक में जो एक्ता हुई है वो सैंक्रों साल पहले कभी नहीं थी इतनी एक्ता हमने बनाई है और जो काम हमें करना है वो काम हम करे तो सारी दुनिया में हिंदुस्तान जो अपना योग्यस्थान है वो ले सकता है और मुझे विश्वास है कि इस रास्ते पर जो रास्ता गांदी जी ने हमको बताया है उसी पर हम चलेंगे तो हमारी जगा सारी दुनिया में बहुत उंची होगी इन वादियों में गुंज रही